नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के सभी जिलों में 4 फरवरी से खुल जाएंगे स्कूल। राज्य के स्कूल शुक्रवार 4 फरवरी से खुलेंगे। स्कूलों को खोलने को लेकर राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकार की अनुमति मिलने के बाद स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने यह निर्णय लिया है। इसके तहत सात जिलों Ranchi, पूर्वी सिंहभूम, बोकारो, चतरा, देवघर, सरायकेला, खरसावां तथा सिमडेगा में कक्षा नौ से बारहवीं तक के लिए स्कूल खुलेंगे, जबकि अन्य सत्रह जिलों में सभी कक्षाओं अर्थात पहली से बारहवीं तक के लिए स्कूल खुलेंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने स्कूलों को खोलने को लेकर बुधवार को आदेश जारी करते हुए सभी उपायुक्तों, क्षेत्रीय शिक्षा संयुक्त निदेशकों, जिला शिक्षा पदाधिकारियों तथा जिला शिक्षा अधीक्षकों को पत्र भेज दिया है। सीएम hemant Soren का मोदी सरकार पर हमला, कोयला लोहा पर गिद्ध नजर। मुख्यमंत्री hemant Soren ने बुधवार को केंद्र सरकार पर हमला किया। कहा कि Jharkhand के कोयला और लोहा पर केंद्र सरकार की गिद्ध नजर है। मुख्यमंत्री बुधवार को झामुमो के स्थापना दिवस पर dumka गांधी मैदान में आयोजित तैंतालीसवें Jharkhand दिवस समारोह को संबोधित कर रहे थे। उन्होंने कहा कि यहाँ कोयला और लोहा की लूट सौ साल से हो रही है। केंद्र यहाँ से कोयला निकालती है, पर विस्थापितों को विस्थापन और धूल के सिवा क्या मिलता है। मुख्यमंत्री ने कहा कि केंद्रीय कोयला मंत्री को मैंने Jharkhand को उसका हक देने और एक करोड़ तक का ठेका विस्थापितों को देने का मैंने अनुरोध किया था। मुझे खुशी है कि केंद्र ने मेरे अनुरोध को मान लिया है। Jharkhand बोर्ड परीक्षा अपडेट, सरकार लेने जा रही फैसला। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल की मैट्रिक एवं इंटरमीडिएट परीक्षा को लेकर जल्द ही बड़ा फैसला हो सकता है। सरकार इस साल की मैट्रिक और इंटर परीक्षाओं को लेकर एक दो दिनों में बड़ा ऐलान कर सकती है। इससे पहले Jharkhand एकेडमिक काउंसिल से दोनों परीक्षाओं की तैयारियों का ब्यौरा तलब किया गया। जैक के मुताबिक दसवीं और बारहवीं बोर्ड परीक्षाओं पर फरवरी के पहले सप्ताह में अंतिम निर्णय ले लिया जाएगा। सरकार के स्तर से स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष एवं अन्य पदाधिकारियों के साथ शीघ्र ही बैठक करने जा रहे हैं। जानकारी के मुताबिक यह लगभग तय हो गया है कि मैट्रिक और इंटर परीक्षा एक ही बार मार्च अंतिम सप्ताह या अप्रैल के प्रथम सप्ताह में होगी। कोरोना वायरस के कारण स्कूलों के लंबे समय तक बंद रहने के चलते इस बार परीक्षा सिलेबस में और कटौती करने की उम्मीद है। Jharkhand में पंचायत चुनाव की अनुशंसा राज्य निर्वाचन आयोग कर सकता है ऐलान। Jharkhand में पंचायत चुनाव की घोषणा राज्य निर्वाचन आयोग कभी भी कर सकता है। Jharkhand सरकार के ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम ने बुधवार को कहा कि राज्य में पंचायत की तैयारियां पूरी कर निर्वाचन आयोग को रिपोर्ट भेज दी गई है। आलमगीर आलम ने कहा कि पंचायत चुनाव की तैयारियों को पूरा कर लिया गया है।
सरकार की ओर से चुनाव कराने के लिए बुधवार को रिपोर्ट आयोग के पास भेज दी गई है। अब चुनाव आयोग को तय करना है कि वह Jharkhand में पंचायत चुनाव कब कराएंगे। राज्य सरकार यह तय नहीं करती है, हमारा काम अनुशंसा करना है और हमने अनुशंसा कर दी है। कितने दिनों तक कितने चरण में चुनाव होगा यह भी राज्य निर्वाचन आयोग से ही तय होगा। जेल से बाहर निकलने वाले अपराधी थाना में लगाएंगे हाजिरी। पुलिस मुख्यालय में डीजीपी नीरज सिन्हा ने बुधवार को सभी जिलों के SSP, SP, range DIG, zonal IG के साथ अपराध की समीक्षा कर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की। बैठक का विषय था जिलों में हत्या, डकैती, लूट, फिरौती के लिए अपहरण, भयादोहन, दुष्कर्म, संगठित अपराध व लंबित कांडों के निष्पादन की दिशा में क्या हुई और क्या हो रही कार्रवाई। हाल के दिनों में घटित घटनाओं की समीक्षा के दौरान डीजीपी सख्त दिखे। उन्होंने सभी अधिकारियों से कहा है कि इन घटनाओं के चलते विधि व्यवस्था के प्रति लोगों की धारणा पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा है। जेएमएम स्थापना दिवस पर सीएम Hemant ने कहा, समाज के अंतिम व्यक्ति को उसके दरवाजे तक हक व अधिकार दे रही सरकार। dumka के गांधी मैदान में जेएमएम का तैंतालीसवां स्थापना दिवस आयोजित हुआ। इस मौके पर सीएम hemant Soren ने कहा कि समाज के अंतिम पायदान में बैठे व्यक्ति को उसके दरवाजे पर उसका हक और अधिकार देने का काम राज्य सरकार कर रही है। वह समाज के सभी वर्ग और तबके के हित में कार्य योजनाएं भी बनाई जा रही है। बता दें, सीएम श्री सोरेन ने कहा कि पिछले सौ सालों से Jharkhand की खनिज संपदाओं का लूटा जा रहा है। हमारी सरकार केंद्र से वाजिब हिस्सा मांग रही है ताकि इस राज्य की मजबूत नींव रखी जा सके। Jharkhand सरकार ने मनरेगा योजना की निगरानी के लिए जिलों में तैनात किया लोकपाल। ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने Jharkhand मंत्रालय सभागार में नवनियुक्त उन्नीस में से सत्रह लोकपालों को नियुक्ति पत्र देते हुए कहा कि मनरेगा का निरीक्षण, सुनवाई और समाधान करने तक काम यही लोकपाल करेंगे। दो लोकपालों को अनुपस्थित रहने के कारण नियुक्ति पत्र नहीं दिया जा सका। मौके पर ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने सभी लोकपालों से मनरेगा के कार्यों का निरीक्षण, सुनवाई और समाधान पारदर्शी तरीके से करने की अपील की। उन्होंने कहा कि पूरी कवायद का मकसद यह है कि योजना का आउटपुट मिले, छोटी मोटी शिकायतों का ससमय समाधान हो, छोटी छोटी गड़बड़ियों को ध्यान देकर सुधारे। मॉब लिंचिंग मामले में चार अपराधियों को उम्र कैद की सजा। गोड्डा के प्रथम जिला एवं सत्र न्यायाधीश शिवपाल सिंह की अदालत ने चार हत्या आरोपितों को दोषी करार देते हुए सजा सुनाई है। इन चारों ने भीड़ के साथ मिलकर 13 जून 2018 को चिराउद्दीन अंसारी उर्फ चनकू एवं मुर्तजा अंसारी की पीट पीटकर हत्या कर दी थी। कोर्ट ने चार आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई है।
बिहार की तरह Jharkhand में भी शराबबंदी, शिबू सोरेन ने खुले मंच से कहा। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा झामुमो के अध्यक्ष शिबू सोरेन प्रदेश में शराबबंदी के पक्ष में हैं। मोर्चा के तैंतालीसवें स्थापना दिवस के मौके पर अपने फार्म हाउस में बातचीत में उन्होंने कहा कि शराब सामाजिक बुराई है और उन्होंने अपने राजनीतिक जीवन में सबसे ज़्यादा संघर्ष इसके लिए किया। पहले महुआ का उपयोग शराब के लिए बड़े पैमाने पर होता था, लेकिन जागरूकता के कारण यह काफ़ी हद तक कम हुआ। शराब की लत लोगों का जीवन खराब कर रही है। शिबू सोरेन ने कहा कि सामाजिक आंदोलन की शुरुआत में इसका सकारात्मक असर पड़ा। महुआ का उपयोग शराब की बजाय अन्य काम में करने पर जोर दिया। लोग शराब बनाते थे जबकि इसे पकाकर और भूनकर खाया जा सकता था। Jharkhand में कोरोना के 622 केस मिले, जबकि 1506 मरीज स्वस्थ हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या तैंतालीस सौ पचहत्तर है। भारत में एक लाख अड़सठ हज़ार एक सौ तिरपन नए केस मिले, जबकि दो लाख छप्पन हज़ार चार सौ तिहत्तर मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या पंद्रह लाख छब्बीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस है। मोराबादी के दुकानदारों को तीन जगहों पर किया जा सकता है शिफ्ट। Ranchi नगर निगम ने मोराबादी के दुकानदारों को वैकल्पिक व्यवस्था के तहत शिफ्ट करने के लिए तीन स्थानों का चयन किया है, जिसमें मोराबादी रजिस्ट्री कार्यालय के समीप पार्क प्राइम होटल और ऑक्सीजन पार्क के सामने दुकानें लगाने की अनुमति देने पर विचार किया जा रहा है। इस पर गुरुवार को दुकानदार संघ के प्रतिनिधिमंडल के साथ बैठक में अंतिम निर्णय लिया जाएगा। दरअसल बुधवार को नगर आयुक्त व उनकी टीम ने मोराबादी मैदान में वैकल्पिक स्थानों को लेकर सर्वे किया, जिसमें इन स्थानों का चयन किया गया। वहीं दुकानदार संघ के अध्यक्ष ने कहा कि अगर निगम की ओर से उचित जगह नहीं दी जाएगी तो वे दुकानें नहीं शिफ्ट करेंगे। विनोद बिहारी महतो के नाम पर बोकारो हवाई अड्डा का नाम। बोकारो में बनकर तैयार हवाई अड्डा शीघ्र उद्घाटन करने और उसका नाम Jharkhand आंदोलन के भीष्म पितामह विनोद बिहारी महतो के नाम पर करने की मांग राज्य के सांसदों ने की है। गिरिडीह के सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी और जमशेदपुर के सांसद विद्युत वरण महतो के साथ पुरुलिया के सांसद ज्योतिर्मय सिंह महतो और गोमिया के विधायक डॉक्टर लंबोदर महतो भी थे। सब ने बुधवार को संयुक्त रूप से नई दिल्ली में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया से उनके कार्यालय में मिलकर अपनी मांग रखी। वीआईपी सुरक्षा में तैनात चालकों को विशेष प्रशिक्षण। राज्य में वीआईपी सुरक्षा में तैनात चालकों को एक सप्ताह का विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा। राज्य पुलिस के आईजी प्रशिक्षण प्रिया दुबे ने इस संबंध में आदेश जारी किया है। आईजी प्रशिक्षण ने इस संबंध में सभी जिलों के एसपी के साथ साथ प्रशिक्षण केंद्र को भी पत्र लिखा है। आईजी प्रशिक्षण ने आदेश में लिखा है कि एक एक सप्ताह का विशेष कैप्सूल प्रशिक्षण पाठ्यक्रम के अनुसार जिला, इकाई, वाहिनी और संस्थानों में कराया जाए। जिलों व पुलिस की सभी विंग्स को प्रशिक्षण का सिलेबस भी उपलब्ध कराया जाए।
भोजपुरी, मगही, मैथिली का विरोध दुर्भाग्यपूर्ण। भारतीय जनतंत्र मोर्चा के अध्यक्ष धर्मेंद्र तिवारी ने कहा है कि भाषा संबंधी विवाद को बेवजह तूल दिया जा रहा है। धनबाद एवं बोकारो जिला में भोजपुरी, मगही तथा मैथिली भाषा का विरोध किया जा रहा है। मानव श्रृंखला बनाई जा रही है, यह काफ़ी दुर्भाग्यपूर्ण है। तिवारी ने कहा कि कुछ राजनीतिक दल एवं स्वार्थी तत्व भोले भाले आदिवासी और गरीब तबके के स्थानीय लोगों को भाषा के आधार पर भेदभाव कर उन्हें आपस में लड़ाकर समाज को बांटना चाह रहे हैं। बिना ढके निर्माण सामग्री और खनिज ढोने पर कार्रवाई होगी। वाहन की लदान क्षमता से अधिक और बिना ढके सामग्री को लेकर न चले, पकड़े जाने पर मोटर वाहन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी की धाराओं के तहत कार्रवाई होगी। राजधानी में कोयला और निर्माण सामग्री, ईंट, बालू, गिट्टी ढोने वाले वाहन बेखौफ दौड़ाते नजर आते हैं। नियमों को ताक पर रखकर सड़क पर दौड़ने वाले ऐसे वाहनों के खिलाफ अब जिला प्रशासन कार्रवाई करेगा। सब्सिडी वाले पेट्रोल के लिए कम निबंधन पर उपायुक्त ने लगाई फटकार। रांची जिले में राशन कार्ड की तुलना में सब्सिडी वाले पेट्रोल के लिए काफ़ी कम संख्या में निबंधन होने पर उपायुक्त ने सभी प्रखंड विकास पदाधिकारियों को फटकार लगाई है। संबंधित बीडीओ से डाटा एंट्री की जानकारी लेने के बाद सभी को निबंधन की संख्या में तेजी से बढ़ाने का निर्देश दिया है। उपायुक्त ने प्रखंड विकास पदाधिकारियों से रजिस्ट्रेशन की धीमी गति का कारण पूछा। बीडीओ द्वारा बताया गया कि कुछ लोगों ये भ्रम में है कि दो पहिया वाहन रहने पर पेट्रोल सब्सिडी योजना के लिए रजिस्ट्रेशन कराने पर राशन कार्ड रद्द हो जाएगा या नाम कट जाएगा। छठी जेपीएससी की प्रक्रिया को चुनौती देने के मामले पर 16 फरवरी को सुनवाई। छठी जेपीएससी के दोबारा जारी परिणाम का चुनौती देने वाले याचिका पर हाई कोर्ट में 16 फरवरी को सुनवाई होगी। बुधवार को इस मामले में सुनवाई के दौरान अदालत ने कई बिंदुओं पर प्रार्थी से जानकारी मांगी। Chief justice doctor Ravi Ranjan और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने जानना चाहा कि प्रार्थी राहुल कुमार जब साक्षात्कार में शामिल हो चुके हैं तो फिर पूरी प्रक्रिया को कैसे चुनौती दे सकते हैं। भोजपुरी, मगही, मैथिली, बंगला, उर्दू, उड़िया, अंगिका को क्षेत्रीय भाषा से हटाए। मूलवासी सदन मोर्चा ने कहा है कि भोजपुरी, मगही, उर्दू, बंगला और उड़िया भाषा झारखंड का क्षेत्रीय भाषा नहीं है, इसलिए सरकार को तुरंत इसे वापस लेना चाहिए। यह बातें मूलवासी सदन मोर्चा के नेताओं ने आयोजित एक प्रेस वार्ता में कहा। उन्होंने कहा कि कई दशकों के संघर्ष और शहादत के बाद झारखंडियों को अपनी पहचान व राज्य मिला, लेकिन झारखंड के राजनेताओं की इच्छा शक्ति की कमी के कारण झारखंडियों को हो रहा है नुकसान। सरकार झारखंडियों की भाषा व अधिकारों को लुटवाने और मिटाने में लगी हुई है।
सुदेश महतो की चेतावनी, Hemant सरकार करेगी हित के बात तो देंगे साथ। आजसू पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सुदेश कुमार महतो ने कहा है कि Jharkhand और झारखंडियों का हित हमारी पार्टी के लिए सर्वोपरि है। सरकार हित की बात करेगी तो हमारा साथ मिलेगा, अहित की बात होगी तो विरोध होगा। सुदेश महतो Ranchi में आयोजित आजसू के नवनियुक्त जिला अध्यक्षों और पदाधिकारियों के शपथ ग्रहण समारोह में बोल रहे थे। इस मौके पर उन्होंने राज्य के मौजूदा हालात और पार्टी के भावी कार्यक्रमों पर विस्तार से चर्चा की। स्कूलों में मध्याह्न भोजन के साथ अंडा भी मिलेगा। Jharkhand के सरकारी स्कूल बच्चों के लिए 4 फरवरी से खुल जाएंगे। स्कूलों का संचालन पूरी अवधि तक छः घंटे के लिए होगा। परीक्षाएं भी ऑफलाइन होगी। वहीं 22 महीने बाद प्रारंभिक स्कूलों में मध्याह्न भोजन बनेगा और बच्चों को हर दिन अंडा भी मिलेगा। बच्चे टिफिन लेकर भी स्कूल आ सकेंगे। यह जानकारी सोमवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने दी है। गुमला में दुष्कर्म के छह आरोपियों को उम्र कैद की सजा। गुमला में बुधवार को तीन अलग अलग मामलों में दुष्कर्म के छह आरोपियों को आजीवन कारावास की सजा न्यायिक पदाधिकारियों ने सुनाए। जारी प्रखंड में 13 अप्रैल 2017 को दो नाबालिग लड़कियों से हुए दुष्कर्म के मामले में एडीजे वन सुभाष की अदालत ने आरोपी सिमोन तिर्की और अरविंद तिर्की को आजीवन कारावास की सजा सुनाए। वहीं दस दस हजार रुपये का जुर्माना भी लगाया गया। तपकारा गोलीकांड के शहीदों को दी गई श्रद्धांजलि। 2 फरवरी 2001 को हुए तपकारा गोलीकांड के शहीदों को बुधवार को श्रद्धांजलि दी गई। कोरोना महामारी के कारण इस साल भी कोई सभा नहीं हुई। कोरोना गाइडलाइन का पालन करते हुए सबसे पहले शहीद परिवार के लोगों ने श्रद्धांजलि दी। उन्होंने शहीद की वेदी पर पवित्र जल, तेल, अरवा चावल आदि का छिड़काव कर फूल माला चढ़ाया। शहीदों की कब्र पर पुष्पांजलि अर्पित कर मोमबत्ती जलाई गई। धनबाद जज मौत मामला। धनबाद के अपर जिला एवं सत्र न्यायाधीश अष्टम उत्तम आनंद की मौत मामले में अतिरिक्त जिला एवं सत्र न्यायाधीश तीन की कोर्ट ने आरोपी लखन कुमार वर्मा और राहुल कुमार वर्मा के खिलाफ आरोप तय किया है। दोनों आरोपियों के खिलाफ हत्या, सबूत नष्ट करने एवं सामान्य इरादा के तहत अपराध करने को लेकर मामला दर्ज है। इस पर कोर्ट ने बुधवार को आरोप तय किया है। इस मामले में अगली सुनवाई 22 फरवरी 2022 को होगी। Jharkhand हाई कोर्ट को मिल सकता है नया जज। Jharkhand हाई कोर्ट को एक और नया जज मिल सकता है। सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने न्यायिक सेवा के अधिकारी प्रदीप कुमार श्रीवास्तव का नाम जज के लिए दोबारा भेजा है। इसके पहले भी सुप्रीम कोर्ट ने न्यायिक सेवा के पांच अधिकारियों के नाम सरकार को भेजे थे। तब चार जजों के नाम को केंद्र सरकार ने मंजूरी दी थी और प्रदीप कुमार श्रीवास्तव के नाम को होल्ड कर दिया गया था। एक फरवरी को सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम की हुई बैठक में फिर एक बार प्रदीप कुमार श्रीवास्तव के नाम की अनुशंसा करते हुए सुप्रीम कोर्ट की कॉलेजियम ने केंद्र सरकार को भेजा है।
मनरेगा में उत्कृष्ट प्रदर्शन पर खूंटी को मिला सम्मान। मनरेगा दिवस पर खूंटी जिले को उत्कृष्ट कार्य करने पर राज्य में सम्मानित किया गया। ग्रामीण विकास विभाग द्वारा बुधवार को प्रोजेक्ट भवन Ranchi में कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें संसदीय कार्य और ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम, ग्रामीण विकास सचिव डॉक्टर मनीष रंजन और मनरेगा आयुक्त राजेश्वरी बी द्वारा मनरेगा में उत्कृष्ट कार्य करने पर खूंटी के उप विकास आयुक्त अरुण कुमार सिंह को सम्मानित किया गया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.